मीठे बाबा, प्यारे बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा।
ओम शांति। संगम युग का हीरे तुल्य समय, जब खुद दाता, विधाता, वरदाता, भाग्य विधाता सृष्टि पर आते हैं और सच में शिव भगवानुवाच होता है, यानी खुद भगवान महावाक्यों का उच्चारण करते हैं साकार रूप धारण करके। इन महावाक्यों का महत्व, इस वाणी में छिपे हुए हर शब्द का महत्व, हर भाव का महत्व और उस भाव और भावना में छिपे हुए बाबा के प्यार का महत्व यदि हम समझ जाएं तो मुरली पूरी तो छोड़ो, पर एक शब्द भी मिस ना हो। और जितना हम इन महावाक्यों का रिगार्ड रखते हैं, उन्हें दिल से सुनते हैं, समाते हैं, अंदर स्वीकार करके स्वरूप में लाते हैं और फिर इन रत्नों का दान करते हैं, उतना इन महावाक्यों का हमारे जीवन में महत्व बढ़ जाता है और इन ज्ञान रत्नों से हमारा जीवन भी बहुत ही योग युक्त, ज्ञान युक्त, सुंदर बन जाता है, अमूल्य बन जाता है। तो संगम युग है अपने जीवन को हीरे तुल्य बनाने का युग, स्वयं को इस सृष्टि रंगमंच पर हीरो पाटधारी बनाने का युग। तो आज की मुरली हमें ईश्वरीय महावाक्यों का गुह्य अर्थ और महत्व बता रही है। सुनते हैं बाबा के अमूल्य महावाक्य। आज है 29 तारीख, 29 July 2024। बाबा के मधुर महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, बाबा आया है तुम्हें ज्ञान रत्न देने, मुरली सुनाने, इसलिए तुम्हें कभी भी मुरली मिस नहीं करनी है। मुरली से प्यार नहीं तो बाप से प्यार नहीं।
प्रश्न है, सबसे अच्छा कैरेक्टर कौन सा है जो तुम इस नॉलेज से धारण करते हो? उत्तर है, वाइसलेस बनना यानी निर्विकारी बनना, यह सबसे अच्छा कैरेक्टर है। तुम्हें नॉलेज मिलती है कि यह सारी दुनिया विशियस है। विशियस माना ही कैरेक्टरलेस। बाप आया है वाइसलेस वर्ल्ड स्थापन करने। वाइसलेस देवताएं कैरेक्टर वाले हैं। कैरेक्टर सुधरते हैं बाप की याद से। हम्म, ओम शांति। बच्चे, तुम्हें पढ़ाई कभी मिस नहीं करना है। हम्म, अगर पढ़ाई मिस की तो पद से भी मिस हो जाएंगे। मीठे मीठे रूहानी बच्चे कहाँ बैठे हैं? सब कहाँ बैठे हैं? गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में। बच्चों को यह भी पता है कि हर पाँच हजार वर्ष बाद हम इस यूनिवर्सिटी में दाखिल होते हैं। यह भी तुम बच्चे जानते हो, बाप बाप भी है, टीचर भी है, गुरु भी है। वैसे गुरु की मूर्ति अलग, बाप की अलग, टीचर की अलग होती है। दुनिया में सब अलग होते हैं। यह मूर्ति एक ही है, एक ही मूर्त है, परंतु है तीनों ही, अर्थात बाप भी बनते हैं, टीचर भी बनते हैं, गुरु भी बनते हैं। मनुष्य की लाइफ में यह तीन मुख्य हैं, बाप, टीचर, गुरु। वही है। तीनों पार्ट खुद बजाते हैं। एक एक बात समझने से तुम बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए। और ऐसी त्रिमूर्ति यूनिवर्सिटी में बहुतों को ले आकर दाखिल करना चाहिए। जिस जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ाई अच्छी होती है तो वहाँ पढ़ने वाले दूसरों को कहते हैं, इस यूनिवर्सिटी में पढ़ो, यहाँ नॉलेज अच्छी मिलती है। होता है ना, अच्छे स्टूडेंट्स निकलते हैं, टीचर्स अच्छे होते हैं, तो फिर बताते हैं कि इस यूनिवर्सिटी में पढ़ो। तो बाबा कहते हैं दुनिया में भी ऐसे ही होता है, यहाँ नॉलेज अच्छी मिलती है और कैरेक्टर्स भी सुधरते हैं। तुम बच्चों को भी दूसरों को ले आना है। जैसे दुनिया में उन यूनिवर्सिटीज़ की पब्लिसिटी होती है ना, वैसे ही हमें भी बताना है दूसरों को कि यहाँ कौन सी पढ़ाई पढ़ाई जाती है।
माताएं माताओं को, पुरुष पुरुषों को समझाए। देखो यह बाप भी है, टीचर भी है, गुरु भी है। ऐसे समझाते हैं वह नहीं, वह तो हर एक अपनी दिल से पूछे। कभी अपने मित्र संबंधियों सखियों को समझाते हैं कि यह सुप्रीम बाप भी है, सुप्रीम टीचर भी है, सुप्रीम गुरु भी है। बाप सुप्रीम देवी देवता बनाने वाला है। बाप आप समान बाप नहीं बनाते, जैसे दुनिया में होते ना, डॉक्टर डॉक्टर बनाते हैं, इंजीनियर इंजीनियर बनाते हैं, परंतु बाप बाप नहीं बनाते, देवी देवता बनाते हैं। बाकी उनकी जो महिमा है उसमें आप समान बनाते हैं। जैसे बाबा मास्टर हमें शांति का सागर बनाते हैं, मास्टर सुखों का सागर बनाते हैं, मास्टर सर्वशक्तिमान बनाते हैं। तो जो बाबा की महिमा है, शांति का सागर, सुख का सागर, सर्वशक्तिमान, उसमें आप समान बना देते हैं, हमें मास्टर बना देते हैं। तो बाबा कहते हैं बाकी उनकी जो महिमा है उसमें आप समान बनाते हैं। बाप का काम है परवरिश करना और प्यार करना। ऐसे बाप को ज़रूर याद करना है जो हमारी परवरिश करते हैं, हमें प्यार करते हैं। उनकी भेंट और कोई से हो ना सके। इतना प्यार, इतनी पालना, इतनी खुशी, इतना आनंद और कोई भी कभी भी किसी भी युग में हमें नहीं दे सकता। तो उनकी कंपैरिजन किसी से नहीं की जा सकती। भल कहते हैं गुरु से शांति मिलती है, परंतु यह तो विश्व का मालिक बनाते हैं, और कोई बना सकता है विश्व का मालिक? ऐसे भी कोई नहीं कहेंगे कि हम सब आत्माओं का बाप हूँ। है कोई इंसान जो ये कहे कि मैं विश्व की सर्व आत्माओं का बाप हूँ? कोई नहीं कहेंगे। यह किसको पता ही नहीं है कि सभी आत्माओं का बाप कौन हो सकता है, नहीं पता। एक बेहद का बाप जिसे हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन आदि सब गॉड फादर जरूर कहते हैं। बुद्धि जरूर निराकार तरफ जाती है, है ना। जो हम बताते हैं ना सर्व धर्मात्माओं का, है ना, एक पिता कौन है? वो है हमारा निराकार ज्योति बिंदु शिव बाबा, है ना, जिसे सर्व धर्म की आत्माएं सर्वसम्मति से याद करती हैं ना, जिनको स्वीकार करती हैं।
यह किसने कहा? आत्मा ने कहा। क्या? गॉड फादर। तो जरूर मिलना चाहिए। फादर सिर्फ कहे और कभी मिले ही नहीं तो, हम्म, तो वह फादर कैसे हो सकता? आते हैं तभी तो मिलते हैं ना। सारी दुनिया के बच्चों की जो आश है वह पूर्ण करते हैं। सबकी कामना रहती है कि हम शांति धाम जाएं। आत्मा को घर याद पड़ता है। आत्मा रावण राज्य में थक गई है। अंग्रेजी में भी कहते हैं, ओ गॉड फादर लिबरेट करो। तमु प्रधान बनते बनते, पाट बजाते बजाते शांति धाम चले जाएंगे। फिर पहले सुख धाम में आते हैं, पहले सुख धाम में आते हैं शांति धाम के बाद। ऐसे नहीं पहले पहले आकर विशियस बनते हैं, नहीं, चक्र ऐसे नहीं फिरता। पहले सब बहुत अच्छे होते हैं, निर्विकारी होते हैं, पवित्र होते हैं, बाद में विशियस बनते हैं। नहीं, बाप समझाते हैं यह है वैश्यालय रावण राज्य। इसे रौरव नर्क कहा जाता है। गरुड़ पुराण में रौरव नर्क का वर्णन है। तो ये है रौरव नर्क। भारत में व इस दुनिया में कितने शास्त्र, कितनी पढ़ाई की पुस्तकें हैं, यह सब खत्म हो जाएंगे। बाप तुमको यह जो सौगात देते हैं वह कभी जलने वाली नहीं है। यह है धारण करने की। ये जो सौगात है ना, ज्ञान धारण करना है। जो काम की चीज नहीं होती उसको जलाया जाता है। ज्ञान कोई शास्त्र नहीं जो जलाया जाए। तुमको नॉलेज मिलती है जिससे तुम 21 जन्म पद पाते हो। ऐसे नहीं कि इ-, इनके शास्त्र हैं जो जला देंगे, नहीं, यह ज्ञान आपे ही प्राय लोप हो जाता है। कोई पढ़ने की किताब आदि नहीं है, ये पढ़ने की कोई किताब नहीं है जो खत्म हो जाएगी। बुद्धि में धारण हो जाता है ये ज्ञान। ज्ञान विज्ञान भवन नाम भी है दुनिया में, है ना, दिल्ली में ज्ञान विज्ञान भवन। परंतु उनको पता नहीं कि यह नाम क्यों पड़ा है, इसका अर्थ क्या है। ज्ञान विज्ञान की महिमा कितनी भारी है। ज्ञान अर्थात सृष्टि चक्र की नॉलेज।
जो अभी तुम धारण करते हो। विज्ञान माना शांति धाम, विज्ञान ज्ञान से परे, ज्ञान से भी तुम परे जाते हो। ज्ञान में पढ़ाई के आधार से फिर तुम राज्य करते हो। तुम समझते हो हम आत्माओं का बाप आकर पढ़ाते हैं, नहीं तो भगवानुवाच गुम हो जाए। बोला है ना, भगवानुवाच बोले तो आकर पढ़ाते हैं, तभी तो बोलते हैं। भगवान कोई शास्त्र थोड़ी पढ़कर आते हैं। भगवान में तो ज्ञान विज्ञान दोनों है। इसे हम कहते हैं ना ज्ञान और योग, यानी नॉलेज भी है और शक्ति भी है। जो जैसा होता है वैसा बनाते हैं। यह है बहुत सूक्ष्म बातें। बाबा में ज्ञान है, जब उवाच करते हैं, बोलते हैं, तो वो ज्ञान हम में भर जाता है। बाबा में विज्ञान है, वो शक्ति है जिससे हम देह और दुनिया को छोड़ दें। वो योग है, वो साइलेंस है। तो जो बाबा में है फिर वो हम में भर जाती है और हम भी देह और दुनिया से पार परम धाम चले जाते हैं। तो वह कहते हैं ये है बहुत सूक्ष्म बातें। ज्ञान से विज्ञान बहुत सूक्ष्म है, ज्ञान से भी परे जाना है, इस नॉलेज से भी परे जाना है। ज्ञान स्थूल है, जो भी बाबा ज्ञान देते हैं स्थूल ज्ञान है, लेकिन वास्तविकता में जब हम बताते हैं क्या ज्ञान दिया कि हम आत्मा हैं, पर विज्ञान जब योग में स्थित हो जाते हैं, अपने को आत्मा समझते हैं, बाबा को याद करते हैं, सब दिखाई नहीं देता, स्थूलता में नहीं है, सुनाई भी नहीं देता, ये अनुभव होता है, फील होता है। तो बहुत सूक्ष्म बातें हैं। ज्ञान से विज्ञान बहुत सूक्ष्म है, ज्ञान से भी परे जाना है। ज्ञान स्थूल है, हम पढ़ाते हैं, आवाज़ होता है ना, तो ज्ञान दे रहे हैं तो आवाज़ हो रहा है ना। विज्ञान सूक्ष्म है, योग लगाएंगे आवाज़ नहीं होगा।
इसमें आवाज से परे शांति में जाना होता है, जिस शांति के लिए ही भटकते हैं, सन्यासियों के पास जाते हैं, परंतु जो चीज़ बाप के पास है वह दूसरे कोई से मिल नहीं सकती है। टेम्परेरी शांति मिल सकती है, परमानेंट नहीं मिल सकती। हठ योग करते खड्डे में बैठ जाते, परंतु इससे कोई शांति मिल ना सके। यहाँ तो, यहाँ ऐसा नहीं करना है, इतनी मेहनत नहीं करनी है, यहाँ तो तकलीफ की कोई बात नहीं। पढ़ाई भी बहुत सहज है। सात रोज का कोर्स उठाया जाता है। सात रोज का कोर्स करके फिर भल कहाँ भी बाहर चला जाए, ऐसे और कोई जिस्मानी कॉलेज में कर ना सके। तुम्हारे लिए कोर्स ही यह सात रोज का है। सब समझाया जाता है, परंतु सात रोज देते हैं लोग। आजकल तो टाइम ही नहीं है किसी के पास। सात रोज कोई दे ना सके। तो बाबा कहते हैं बुद्धि योग कहाँ ना कहाँ चला जाता है। होता है ना, कोई एकाग्रचित होकर थोड़ी ना पढ़ाई पढ़ता है। तो बाबा कहते हैं तुम तो भट्ठी में पड़े। दादियाँ वो तो बिल्कुल दुनिया से बिल्कुल डिटैच होकर भट्ठी में बैठे, कोई की शक्ल नहीं देखते थे, कोई से बात नहीं करते थे, इतनी परहेज थी, बाहर भी नहीं निकलते थे। तपस्या के लिए सागर के कंठे पर जाकर बैठते थे याद में। उस समय यह चक्र नहीं समझा था, इतना विस्तार नहीं था उस समय ज्ञान का, बस सोल कॉन्शियस होकर बैठ जाते थे। तो बस बाबा को याद करते थे, ये पढ़ाई नहीं समझते थे। पहले पहले तो बाबा से योग चाहिए, ये आधार है। अगर ये आधार मजबूत है फिर सब कुछ सहज है। बाप का परिचय चाहिए, फिर पीछे टीचर चाहिए। पहले बाप फिर टीचर। तो पहले तो बाबा ने बिल्कुल ऐसा लवलीन बना दिया बच्चों को, जैसे एक बाबा की याद में खोए हुए है ना। बाद में फिर ज्ञान, पहले बाप फिर टीचर। पहले तो बाप के साथ योग कैसे लगाएं यह भी सीखना पड़े, क्योंकि यह बाप है अशरीरी, इसलिए सीखना पड़ता है।
दूसरे तो कोई मानते ही नहीं। कहते हैं गॉड फादर ओमनी प्रेजेंट है, बस सर्वव्यापी का ज्ञान ही चला आता है। अभी तुम्हारी बुद्धि में वह बात नहीं है, तुम तो स्टूडेंट हो। बाप कहते हैं अपना धंधा आदि भी भल करो, परंतु क्लास जरूर पढ़ो। हम्म, सब कुछ करो, पढ़ाई नहीं छोड़ो। गृहस्थ व्यवहार में भल रहो। अगर कहते स्कूल में नहीं जाना है तो फिर बाप भी क्या करे? हम्म, बाबा तो कुछ नहीं कर सकते ना फिर। अरे भगवान पढ़ाते हैं, भगवान भगवती बनाने। भगवान वाच मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ। तो क्या भगवान से राजयोग नहीं सीखेंगे ना? राजाओं का राजा बना रहे हैं बाबा, तो नहीं सीखेंगे? ऐसे कौन ठहर सकेंगे? इसलिए ही तुम्हारा भागना हुआ है ना। विष से बचने के लिए भागे। शुरू शुरू में कितने भाग भाग कर आए। तुम आकर भट्टी में पड़े, जो कोई देख ना सके, मिल ना सके, कोई को देखते भी नहीं थे, तो फिर दिल किससे लगाए, किससे लगाए? यह बच्चों को निश्चय भी है कि भगवान पढ़ाते हैं, फिर भी, फिर भी क्या करते हैं? बहाना करते हैं। क्या बहाना करते हैं, है ना? कारण बताते रहते हैं, बीमारी है, यह काम है। बाप तो बहुत शिफ्ट दे सकते हैं। हम्म, शिफ्ट्स होती हैं ना, स्कूल के अंदर भी शिफ्ट होती हैं, ऑफिसेज में भी शिफ्ट होते हैं। तो बाबा कहते हैं मैं तो बहुत सारी शिफ्ट दे सकता हूँ। सेंटर पर भी ऐसा नहीं है केवल मॉर्निंग क्लास होती है, उसके बाद भी इवनिंग में भी होती है क्लासेस। आजकल स्कूल में शिफ्ट बहुत देते हैं। यहाँ कोई जास्ती पढ़ाई तो है नहीं, सिर्फ अल्फ और बे को समझने लिए बुद्धि अच्छी चाहिए। अल्फ और बे यह याद करो, सभी को बताओ। त्रिमूर्ति तो बहुत बनाते हैं, परंतु ऊपर में शिव बाबा दिखलाते नहीं। यह थोड़ी समझते हैं गीता का भगवान शिव है, जिस द्वारा यह नॉलेज लेकर विष्णु बनते हैं। राजयोग है ना। अभी यह है बहुत जन्मों के अंत का जन्म।
कितनी सहज समझानी है। किताब आदि तो कुछ भी हाथ में नहीं है, सिर्फ एक बैज हो, उसमें भी सिर्फ त्रिमूर्ति का चित्र हो, जिस पर समझाना है कि बाप कैसे ब्रह्मा द्वारा पढ़ाई पढ़ाकर विष्णु समान बनाते हैं। कई समझते हैं हम राधे जैसा बने, कलश तो माताओं को मिलता है। गोया राधे के बहुत जन्मों के अंत में उनको कलश मिलता है। तो ये कलश जब वो आत्मा, राधा की आत्मा अपने अंतिम समय में होती है, अंतिम जन्म में होती है, तो उस जन्म में राधा को ये ज्ञान का कलश मिलता है, ये जिम्मेवारी मिलती है। यह राज भी बाप ही समझा सकते हैं और कोई मनुष्य मात्र जानते नहीं। तुम्हारे पास सेंटर पर कितने आते हैं? कोई तो एक रोज आते, फिर चार रोज नहीं। तो पूछना चाहिए, इतने रोज तुम क्या करते थे? बाप को याद करते थे? स्वदर्शन चक्र फिराते थे? जो बहुत देरी से आते हैं उनसे लिखकर भी पूछना चाहिए। कहीं बदली होकर जाते हैं, फिर भी कोई सेंटर का तो ज़रूर है, उनको मंत्र मिला हुआ है, है ना? तो मंत्र मिला हुआ है, किसी और सेंटर से कोर्स किया हुआ है ना। तो बाबा कहते हैं बाप को याद करना है और चक्र को फिराना है। ट्रांसफरेबल जॉब होती है तो फिर इधर से दूसरे सेंटर पे चले जाते हैं। तो वह कहते हैं इम्पॉर्टेंट बात है, एक तो बाबा को याद करना है, दूसरा चक्र फिराना है। बाप ने तो बहुत सहज बात बताई है, अक्षर ही दो हैं, कौन से? मन मना भव, मुझे याद करो और वर्से को याद करो। इसमें सारा चक्र आ जाता है। जब कोई शरीर छोड़ते हैं तो कहते हैं फलाना स्वर्ग पधारा, कहते हैं ना फलाना स्वर्ग गया। परंतु स्वर्ग क्या है किसको पता नहीं है। तुम अभी समझते हो वहां तो राजाई है, ऊंच से लेकर नीच तक, हम्म, साहूकार से लेकर गरीब तक सब सुखी होते हैं।
यहाँ है कंट्रास्ट, दुखी दुनिया, वह है सुखी दुनिया। बाप समझाते तो बहुत अच्छा है, भल कोई दुकानदार हो वह क्या भी हो, पढ़ाई के लिए बहाना देना अच्छा नहीं लगता है। नहीं आते हैं तो उनसे पूछना है, तुम कितना बाप को याद करते हो, पूछना है उनसे। स्वदर्शन चक्र फिराते हो, बाबा किसी भी चीज़ के लिए मना नहीं करते, बस याद करो, स्वदर्शन चक्र फिराओ, खाओ पियो घूमो फिरो, उसकी कोई मना नहीं है। इसके लिए भी टाइम निकालो, औरों का भी कल्याण करना है। फिर जब अपना कल्याण हो जाए तो सेवा करनी है। समझो कोई का कपड़े साफ करने का काम है, हम्म, बहुत लोग आते हैं, भल मुसलमान है वह पारसी है, हिंदू है, बोलो तुम स्थूल कपड़े धुलाते हो, परंतु यह जो तुम्हारा शरीर है यह तो पुराना मैला वस्त्र है। आत्मा भी तमो प्रधान है, उनको सतो प्रधान स्वच्छ बनाना है। जिसका जैसा प्रोफेशन है, जो कारोबार है, उसी अनुसार उसको ज्ञान सुनाना है। यह सारी दुनिया तमो प्रधान पतित कलयुगी दुनिया है ना, कलयुगी है, पुरानी है। तो ये सारी दुनिया क्या है? तमो प्रधान है, पतित कलयुगी पुरानी है। तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने के लिए लक्ष्य है ना। अब करो ना करो, बाबा ने तो बता दिया, करो या ना करो, है ना, समझो ना समझो, तुम्हारी मर्जी। तुम आत्मा हो ना, आत्मा जरूर पवित्र होनी चाहिए। अभी तो तुम्हारी आत्मा इम्प्योर हो गई है। आत्मा और शरीर दोनों मैले हैं। ऐसे से समझाएंगे ना तो दिल को लगेगा। उनको साफ करने के लिए तुम बाप को याद करो तो गारंटी है तुम्हारी सोल एकदम 100% पवित्र सोना बन जाएगी। फिर जेवर भी अच्छा बनेगा, हम्म, फिर बॉडी भी अच्छी मिलेगी ना। मानो ना मानो तुम्हारी मर्जी।
यह भी कितनी सर्विस हुई है ना। डॉक्टर्स पास जाओ, हम्म, बाबा अलग-अलग तरीके से विधि बता रहे हैं कैसे किसकी सेवा करो। दुकानदारों की सेवा, धोबी घाट वालों की सेवा, कपड़े साफ करने वालों की सेवा, डॉक्टर्स की सेवा। कॉलेजों में जाओ, बड़ों बड़ों से जाकर, बड़ों बड़ों को जाकर समझाओ कि कैरेक्टर बहुत अच्छा होना चाहिए। यहाँ तो सब हैं कैरेक्टरलेस, इस दुनिया में सब चरित्रहीन है। चरित्र बहुत अच्छा होना चाहिए। बाप कहते हैं वाइसलेस बनना है। वाइसलेस दुनिया थी ना, ऐसी चीज नहीं है जो नई बन रही है। वैसी ही दुनिया थी, पवित्र दुनिया थी, निर्विकारी दुनिया थी, अब दोबारा बनना है। नई बात नहीं है, कल्प कल्प बने हैं। अभी विशियस है अर्थात कैरेक्टरलेस है। कैरेक्टर बहुत खराब हो गए हैं। सारी बात ही चरित्र की है। वाइसलेस बनने के बिना सुधरेंगे नहीं। पहले पवित्र बनना पड़ेगा, निर्विकारी बनना पड़ेगा, तब सुधरेंगे। यहाँ मनुष्य हैं ही कामी। अभी विशियस दुनिया से वाइसलेस वर्ल्ड एक बाप ही स्थापन करते हैं, बाकी पुरानी दुनिया विनाश हो जाएगी। यह चक्र है ना, इस गोले में समझानी बहुत अच्छी है। यह वाइसलेस वर्ल्ड थी जहां देवी देवता राज्य करते थे। अभी वो कहाँ गए? हम्म? आत्मा तो विनाश होती नहीं, एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। देवी देवताओं ने भी चौरासी जन्म लिए हैं। अभी तुम सयाने बने हो, हम्म? आगे तुमको कुछ भी पता नहीं था। अभी ये पुरानी दुनिया कितनी गंदी है, तुम फील करते हो, हम्म? फील करते हैं ना कितनी गंदी है। बाबा जो कहते हैं वह तो बरोबर ठीक है। चारों तरफ नजर घुमाओ तो सच में बाबा जो कहते हैं ना, कितनी विशियस हो चुकी है दुनिया, ना कैसे वैश्यालय बन चुका है ये दुनिया। बिल्कुल ठीक कहते हैं बाबा। तो बाबा कहते हैं वहां तो है ही पवित्र दुनिया। यह पवित्र दुनिया न होने कारण अपने पर देवता के बदले हिंदू नाम रख दिया है।
हिंदुस्तान में रहने वाले हिंदू कह देते हैं। देवताएं हैं स्वर्ग में, देवताएं तो स्वर्ग में है ना, इस हिंदुस्तान में नहीं है। अभी तुम इस चक्र को समझ गए हो। जो जो सेंसिबल हैं वह अच्छी रीति समझते हैं, समझते सब हैं, पर इम्पॉर्टेंट है अच्छी रीति समझना, एग्जैक्टली समझना, केवल कहानी की तरह नहीं। परंतु मैं आत्मा ही होकर गई हूँ, इन अलग-अलग स्टेजेस से मैंने अपने आप को निकाला है, अब मुझे फिर से नंबर वन बनना है। तो ये फीलिंग, ये सेंसिबिलिटी, इसमें नंबरवार हो जाते हैं। तो इसलिए अच्छी रीति बाबा समझाते हैं, जो सेंसिबल हैं वो अच्छी रीति समझते हैं। तो जैसे बाप समझाते हैं ऐसे फिर बैठ रिपीट करना चाहिए। मुख्य मुख्य अक्षर नोट करते जाओ, फिर सुनाओ बाप ने यह यह पॉइंट सुनाई है। बोलो मैं तो गीता का ज्ञान सुनाता हूँ, यह गीता का ही युग है। चार युग है, यह तो सब जानते हैं। यह है लीप युग। इस संगम युग का किसको भी पता नहीं है। तुम जानते हो यह पुरुषोत्तम संगम युग है। मनुष्य शिव जयंती भी मनाते हैं, परंतु वह कब आए, क्या किया, यह जानते नहीं। शिव जयंती के बाद है कृष्ण जयंती, फिर राम जयंती। जगत अम्बा जगत पिता की जयंती तो कोई जानते नहीं। सब नंबरवार आते हैं ना। अभी तुमको यह सारी नॉलेज मिलती है, सारे सृष्टि चक्र की नॉलेज, स्वयं परमपिता परमात्मा का ज्ञान, स्वयं का ज्ञान अब हमें मिलता है। अच्छा,
मीठे मीठे सर्व से एबल आज्ञाकारी बच्चों पर माता पिता बाप दादा का याद प्यारा गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार पहला, हमारा बाप सुप्रीम बाप, सुप्रीम टीचर, सुप्रीम सतगुरु है। यह बात सबको सुनानी है। अल्फ और बे की पढ़ाई पढ़ानी है। दूसरा, ज्ञान अर्थात सृष्टि चक्र की नॉलेज को धारण कर स्वदर्शन चक्रधारी बनना है। और विज्ञान अर्थात आवाज से परे शांति में जाना है।
सात रोज का कोर्स लेकर फिर कहाँ भी रहते पढ़ाई करनी है, है ना? पढ़ाई पूरा करना है और मुरली मिस नहीं करनी आज। बाबा ने पक्का कराया ना। वरदान है सेवा में मान शान के कच्चे फल को, हम्म, कौन सा है कच्चा फल? मान का, शान का। इस कच्चे फल को त्याग सदा प्रसन्न चित्त रहने वाले अभिमान मुक्त भव। अभिमान से मुक्त कैसे रहेंगे? जब सेवा में मान शान का कच्चा फल स्वीकार नहीं करेंगे, उसे त्याग करेंगे और प्रसन्न चित्त रहेंगे। रॉयल रूप की इच्छा का स्वरूप क्या है? नाम, मान और शान है। जो नाम के पीछे सेवा करते हैं, मेरा नाम हो जाए इसलिए सेवा कर रहे हैं, उनका नाम अल्पकाल के लिए हो जाता है, लेकिन ऊंच पद में नाम पीछे हो जाता है, क्योंकि कच्चा फल खा लिया। कई बच्चे सोचते हैं कि सेवा के रिजल्ट में मेरे को मान मिलना चाहिए, हम्म, लेकिन यह मान नहीं, क्या है? अभिमान है। मान की इच्छा करना अभिमान है। जहां अभिमान है वहां प्रसन्नता नहीं रह सकती। इसलिए अभिमान मुक्त बन सदा प्रसन्नता का अनुभव करो ना। अगर अभिमान है ना तो कभी खुश नहीं रह पाएंगे। इसलिए अभिमान से मुक्त रहो और खुश रहो, प्रसन्न रहो। स्लोगन है, परमात्मा प्यार के सुखदाई झूले में झूलो। कौन से झूले में? परमात्मा प्यार के सुखदाई झूले में झूलो तो दुख की लहर आ नहीं सकती। चाहते हैं ना दुख ना हो तो बस बाबा के प्यार के सुख के झूले में झूलो। तो सुनते हैं आज का व्यक्त इशारा। वर्तमान समय अनेक आत्माओं में स्व उपकार करने की इच्छा है, लेकिन हिम्मत और शक्ति नहीं है। चाहते हैं कल्याण करना खुद का, लेकिन हिम्मत और शक्ति नहीं है। ऐसी निर्बल आत्माओं का उपकार करने वाले, हम्म, बाबा ने कहा ऐसी निर्बल आत्माओं का उपकार करने वाले आप पर उपकारी बच्चे निमित्त हो।
तो उपकार सच्चे दिल से होता है। विश्व राज्य अधिकारी बनना है तो स्व उपकारी के साथ पर उपकारी बनो। खुद का भी उपकार करो और दूसरों का भी। अच्छा, ओम शांति।
तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका। तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका। प्रभु तेरी मीठी यादों में, प्रभु तेरी मीठी यादों में रस है मौलाई मस्ती का। तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका। वो देह का भान है भूल गया, वो दुनिया पुरानी याद कहाँ। दोनों नैनों में झूम रहे अपने प्यारे ये दोनों जहाँ। आकाश भी छोटा लगता है, आकाश भी छोटा लगता है, कद बौना लगता धरती का। तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका।
हर तरफ चमकते नूर दिखे, मणियों से सजा है जग अपना। आबाद जिंदगी गाती है, अब सच हो गया मेरा सपना। क्या कहिए खेवन हार बना, क्या कहिए खेवन हार बना, भगवान ही अपनी कश्ती का। तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका। प्रभु तेरी मीठी यादों में, प्रभु तेरी मीठी यादों में रस है मौलाई मस्ती का। तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका। आ, हम्म, आ।